सबसे पहले बेटा जो हमने पिछला चैप्टर किया था, फर्स्ट चैप्टर किया था, उसमें हमने सेक्शन 231, हाँ जी बेटा, सेक्शन 231 में जिसमें पर्सन को डिफाइन किया गया है, उसमें बेटा आपको बताया था कि पर्सन के अंदर इंडिविजुअल, सबसे पहले बेटा किसको शामिल किया जाता है, इंडिविजुअल। सेकंड नंबर पे बेटा बताया था पर्सन को के अंदर और किसको शामिल किया जाता है, HUF को। तो वहाँ बेटा हमने मीनिंग ऑफ HUF कर लिया था, तो मैं आज मीनिंग पे ज़्यादा चर्चा नहीं करूँगा, हम सिर्फ बात करेंगे Residential Status के बारे में। नीचे बेटा मैंने एक पिक्चर लगाई हुई है, Hindu undivided Family, इसका नाम बेटा मैं रख लेता हूँ, लो जी, गिरधारी लाल एंड सन्स। ये बेटा कोई HUF है, गिरधारी लाल एंड सन्स, ठीक है बेटा। ये सब उसके मेंबर्स हैं। HUF के मेंबर्स को बेटा क्या बोलते हैं, उसमें लिखो बेटा चैट बॉक्स में, HUF के जो मेंबर्स हैं उसको क्या कहा जाता है। ये बेटा सब मेंबर्स हैं, हाँ वेरी गुड, को पार्टनर्स, इनको बेटा बोलते हैं को पार्टनर्स, ठीक है। और ये बेटा फैमिली का जो सबसे सीनियर मोस्ट मेंबर है, फैमिली का सीनियर मोस्ट मेंबर को बेटा क्या बोलते हैं, हाँ जी बेटा कर्ता, वेरी गुड, ये बेटा कर्ता हो गए, ठीक है। हाँ जी बेटा देखिए, सपोज करो बेटा इस फैमिली का एक कॉमन बिजनेस है, गोल्ड का बिजनेस। हाँ जी बेटा मैंने एक एग्जांपल ले रहा हूँ, मान लीजिए बेटा इस फैमिली का गोल्ड का बिजनेस है। ये जो बिजनेस है बेटा गोल्ड का, ये किसी मेंबर का पर्सनल बिजनेस नहीं है, ये पूरी फैमिली का बिजनेस है। हाँ जी बेटा, इसको मैं फैमिली बिजनेस का नाम दे रहा हूँ। मीन्स इस बिजनेस की इनकम पर बेटा जो टैक्स लगेगा वो किस फॉर्म में लगेगा, एज एन HUF, ठीक है। अगर ये किसी मेंबर का इंडिविजुअल बिजनेस होता, हाँ जी बेटा, अगर गोल्ड बिजनेस किसी मेंबर का इंडिविजुअल बिजनेस है तो उसके ऊपर टैक्स लगेगा एज एन इंडिविजुअल। मैं ये लेके चल रहा हूँ कि गोल्ड बिजनेस बेटा किसी मेंबर का इंडिविजुअल बिजनेस नहीं है, ये पूरी फैमिली का बिजनेस है, तो इस फैमिली बिजनेस में बेटा जो टैक्स लगेगा वो एज HUF, ठीक है। आज हमने ये करना है कि किसी भी Hindu undivided Family पे टैक्स लगाने से पहले, किसी भी Hindu undivided Family की टोटल इनकम कैलकुलेट करने से पहले उसका Residential Status कैसे डिटरमाइन करते हैं। हाँ जी बेटा, Hindu undivided Family का बेटा जो Residential Status है, हाँ जी बेटा, उसको टू कैटेगरीज में बेटा डिवाइड किया गया इंडिविजुअल की तरह। सबसे पहले बेटा Resident और फिर Non Resident, और फिर Resident के भी बेटा फर्दर टू पार्ट्स हैं। हाँ जी बेटा, Resident and Ordinarily Resident and second is Resident but Not Ordinarily Resident. ठीक है, तो सबसे पहले बेटा अभी हम ना तो ऑर्डिनरली Resident की बात करेंगे, ना ही बेटा हम not ordinarily की बात करेंगे। पहले हमें ये चेक करना है कि Hindu undivided Family, Hindu undivided Family Resident की कैटेगरी में आती है या Non Resident की कैटेगरी में आती है। वो बेटा कैसे चेक करते हैं, उसके लिए बेसिक कंडीशंस हैं। हाँ जी बेटा, बेसिक कंडीशन की हेल्प से हम चेक करेंगे whether an Hindu undivided Family, whether a Hindu undivided Family lies in the category of Resident और Non Resident. उसके लिए बेटा हमें एक ही चीज़ चेक करनी है। हाँ जी बेटा, एक ही चीज़ चेक करनी है कि ये जो Hindu undivided Family का बेटा जो बिजनेस है, Hindu undivided Family का जो बेटा बिजनेस है, उसका मैनेजमेंट एंड कंट्रोल कहाँ से हो रहा है। हाँ जी बेटा, आपको ये फैक्टर देखना है, मैनेजमेंट एंड कंट्रोल फैक्टर। इसके बारे में बेटा सुनो क्या क्या बातें हो सकती हैं। Hindu undivided Family का जो मैनेजमेंट एंड कंट्रोल है, इसके बारे में बेटा तीन बातें हो सकती हैं। तीन बातें कौन कौन सी हो सकती हैं? सबसे पहली बात, management and control fully, fully inside India. हाँ जी बेटा, Hindu undivided Family का जो बिजनेस है उसका मैनेजमेंट एंड कंट्रोल कहाँ से हो रहा हो? इंडिया से। दूसरी बात, हाँ जी बेटा, fully outside India, fully outside India, इसका जो मैनेजमेंट एंड कंट्रोल है वो इंडिया के बाहर से हो रहा है। और तीसरी बात, partially, partially inside India. Hindu undivided Family का जो व्यापार है उसका प्रबंध और नियंत्रण आंशिक रूप से बेटा इंडिया से हो रहा है और आंशिक रूप से इंडिया के बाहर। तीन बातें बेटा हो सकती हैं, या तो उस Hindu undivided Family का प्रबंध और नियंत्रण इंडिया से हो रहा हो, या दूसरा Hindu undivided Family का प्रबंध और नियंत्रण कहाँ से हो रहा हो? आउटसाइड इंडिया। और तीसरी बात बेटा, आंशिक रूप से उसका प्रबंध और नियंत्रण इंडिया से हो रहा हो और आंशिक रूप से इंडिया के बाहर हो रहा हो। तो Resident की कैटेगरी में आने के लिए बेटा, Resident की कैटेगरी में आने के लिए क्या जरूरी है? Resident की कैटेगरी में आने के लिए बेटा या तो उसका प्रबंध और नियंत्रण फुली इनसाइड इंडिया हो तो भी Resident, या फिर पार्शली। अगर ये बेटा फर्स्ट केस है या थर्ड केस है तो Resident की कैटेगरी आएगी।
और बेटा अगर उसका प्रबंध और नियंत्रण फुली आउटसाइड इंडिया है, फुली आउटसाइड इंडिया, तो बेटा उसको नॉन रेजिडेंट। हाँ जी बेटा, आपको सिर्फ एक ही बात चेक करनी है, प्रबंध और नियंत्रण की, मैनेजमेंट एंड कंट्रोल बेटा किसका, of the business affairs of HUF. Management and control बेटा किसका चेक करना है, बिजनेस अफेयर्स ऑफ HUF की। HUF के जो बिजनेस अफेयर्स हैं, बिजनेस से संबंधित मामले हैं, उनका प्रबंध और नियंत्रण कहाँ से हो रहा है। यदि उनका प्रबंध और नियंत्रण इंडिया के अंदर हो रहा है, हाँ जी बेटा, तो रेजिडेंट। अगर इंडिया के बाहर हो रहा है पूरी तरह से तो नॉन रेजिडेंट। और यदि आंशिक रूप से प्रबंध और नियंत्रण इंडिया से हो रहा है और आंशिक रूप से इंडिया के बाहर हो रहा है तो भी बेटा रेजिडेंट। ठीक है, अब क्वेश्चन अराइज ये होता है कि प्रबंध और नियंत्रण, हाँ जी बेटा, ये कैसे डिसाइड होता है कि प्रबंध और नियंत्रण इंडिया में है या इंडिया के बाहर है। उसके लिए बेटा आपको कैसे चेक करना होता है, उसके लिए बेटा एक ही बात देखनी है कि Hindu undivided Family का जो करता है, हाँ जी बेटा, मैनेजमेंट एंड कंट्रोल का मतलब बेटा क्या है यहाँ पर कि Hindu undivided Family का जो बिजनेस है उसमें बेटा दो तरह की बातें होती है। देखो हर एक बिजनेस को चलाने के लिए दो चीज़ें होती हैं। एक तो बेटा होता है day to day matters, business में बेटा एक होते हैं डे टू डे मैटर्स, ठीक है। डे टू डे का मतलब जैसे बिजनेस के अंदर जो हमारी रूटीन एक्टिविटी होती है, रूटीन एक्टिविटी जैसे सामान खरीदना, बेचना, ये रूटीन एक्टिविटी है, तो उनको डे टू डे अफेयर्स बेटा बोलते हैं, ठीक है जी। सामान खरीदना, सामान बेचना, बिजनेस के अकाउंट्स मेंटेन करना, ये सारा डे टू डे अफेयर्स में आता है, ठीक है। एक होता है बेटा बिजनेस के डिसीजंस, डिसीजंस, डिसीजन मैटर्स, हाँ जी बेटा, एक होता है बेटा बिजनेस के डिसीजन और बेटा पॉलिसी मैटर्स, हाँ जी बेटा। Hindu undivided Family का जो बिजनेस है उस बिजनेस से संबंधित जो निर्णय लेने हैं, इंपॉर्टेंट डिसीजन लेने हैं, या Hindu undivided Family के बिजनेस से संबंधित क्या बनानी है, पॉलिसीज बनानी है, नीतियां बनानी है, तो वो सारी चीजें बेटा हमने देखनी है। मैनेजमेंट एंड कंट्रोल में ये आता है। मैनेजमेंट एंड कंट्रोल में डे टू डे अफेयर्स को नहीं देखना, मैनेजमेंट एंड कंट्रोल में बेटा डे टू डे अफेयर्स को चेक नहीं करना, हमने किसको चेक करना है, डिसीजन एंड पॉलिसी मैटर्स, ये कहाँ पर डिसाइड हो रहे हैं। पहली बात, Hindu undivided Family के बेटा जो डिसीजंस हैं वो कौन लेता है, कर्ता। हाँ जी बेटा, तो आपको ये देखना है कि कर्ता जो डिसीजंस और पॉलिसी मैटर्स है वो कहाँ पर ले रहा है, वो इंडिया में ले रहा है तो management and control inside India माना जाएगा। यदि कर्ता डिसीजंस और पॉलिसी मैटर कहाँ पर ले रहा है, आउटसाइड इंडिया ले रहा है, तो उसका डिसीजन का, सॉरी, मैनेजमेंट एंड कंट्रोल कहाँ पर माना जाएगा, आउटसाइड इंडिया। और यदि कर्ता मैनेजमेंट एंड डिसीजन या डिसीजंस एंड पॉलिसी मैटर बेटा आंशिक रूप से इंडिया में ले रहा है और आंशिक रूप से इंडिया के बाहर ले रहा है तो उसको पार्शली बोलेंगे बेटा, ठीक है। तो यहाँ पे मेन चीज आपने देखनी है मैनेजमेंट एंड कंट्रोल। और मैनेजमेंट एंड कंट्रोल का मतलब बेटा किससे है? डिसीजन एंड पॉलिसी मैटर से। मैनेजमेंट एंड कंट्रोल का मतलब है डिसीजंस एंड पॉलिसी मैटर्स। और डिसीजन एंड पॉलिसी मैटर्स आपको चेक करना पड़ेगा कहाँ से ऑपरेट किए जा रहे हैं, ठीक है। तो रेजिडेंट की कैटेगरी में आने के लिए बेटा क्या जरूरी है? या तो फुली इनसाइड इंडिया या फिर पार्शली। और अगर फुली आउटसाइड इंडिया है मैनेजमेंट एंड कंट्रोल तो नॉन रेजिडेंट। इसको बेटा एग्जाम में लिखना कैसे है, आओ अब उस पर चलते हैं। इसका बेटा स्क्रीनशॉट ले सकते हैं आप, इस स्लाइड का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, अदरवाइज हम आगे मूव कर रहे हैं। हाँ जी बेटा, हाँ जी बेटा, ये मैंने बता ही दिया। इसमें सेक्शन बेटा ध्यान रखना, सेक्शन सिक्स टू एंड सिक्स सिक्स बी है, ठीक है। चार्ट बेटा वही है इंडिविजुअल वाला, रेजिडेंट नॉन रेजिडेंट, फिर resident and ordinarily and resident but not ordinarily. उसके बाद हाँ जी बेटा बेसिक कंडीशंस, बेसिक कंडीशन बेटा अभी अभी मैंने बता दी। मैनेजमेंट एंड कंट्रोल या तो फुली इनसाइड इंडिया होना चाहिए या पार्शली। अगर फुली इनसाइड इंडिया है तो भी वो रेजिडेंट, पार्शली इनसाइड इंडिया है तो भी बेटा वो रेजिडेंट। और मैनेजमेंट एंड कंट्रोल का मतलब पॉलिसी एंड डिसीजन मैटर्स कहाँ पर लिए जा रहे हैं, ठीक है। तो हाँ जी बेटा आगे चलते हैं। हाँ जी बेटा इसको बेटा रीड कर लो, अभी अभी यही बातें मैंने बताई हैं। देखिए क्या लिखता है, पढ़ते हैं इसको। मैं अभी बेटा आपके साथ साथ रीड कर रहा हूँ इसको। हाँ जी बेटा, किसी भी HUF को बेटा रेजिडेंट कब माना जाता है, ध्यान से देखिएगा। If the management and control, management and control बेटा किसका, ऑफ द अफेयर्स। अफेयर्स का मतलब बेटा यहाँ पर है बिजनेस से संबंधित मामले, अफेयर्स का मतलब है बिजनेस मैटर्स। हाँ जी बेटा, और कंट्रोल एंड मैनेजमेंट का मतलब, कंट्रोल एंड मैनेजमेंट बेटा किस चीज़ का देखना है, उसके लिए पॉलिसी मैटर्स। वेरी गुड, विकास ने लिख दिया पॉलिसी एंड डिसीजंस, ठीक है। ड्यूरिंग द प्रीवियस ईयर, और कौन से ईयर में चेक करना है, प्रीवियस ईयर, प्रीवियस ईयर 1920 जो आपका रेलिवेंट प्रीवियस ईयर है, ठीक है। और आगे बेटा क्या कहता है, HUF is non resident in India. Non resident बेटा कब होगा, if control and management of its affairs is wholly situated outside India. यहाँ पे बेटा ध्यान से देखो क्या लिखा था ऊपर, रेजिडेंट में होली और पार्शली। होली का मतलब होता है बेटा पूर्ण रूप से, और पार्शली का मतलब आंशिक रूप से, ठीक है। और सिचुएटेड इन इंडिया तो, तो resident, otherwise situated outside India है तो नॉन रेजिडेंट, ठीक है जी। इसमें इन इंडिया।
चलो जी, ये सब बातें हो चुकी हैं हमारी। हाँ जी बेटा, आगे बढ़ते हैं। हाँ जी बेटा, अब ये बेटा इंपॉर्टेंट नोट ये पढ़िए क्या कहता है। The place of control and management, control and management का बेटा प्लेस कौन सा माना जाएगा? Place of control and management is the place where the decisions and policy matters regarding the business affairs of HUF are taken. ठीक है, ये मैं बता चुका हूं आपको पहले ही। The place of business can be different from the place of control and management. हाँ जी बेटा, ये चीज बड़ी, ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है कि बिजनेस का जो प्लेस है वो कंट्रोल एंड मैनेजमेंट से अलग हो सकता है। जैसे बिजनेस तो बेटा हो सकता है इंडिया में हो, दुकान तो इंडिया में है, जो बिजनेस चलाया जा रहा है वो इंडिया के अंदर है, ठीक है जी, और जबकि उसका मैनेजमेंट एंड कंट्रोल हो सकता है बेटा यूएसए में हो। बिजनेस तो इंडिया में चलाया जा रहा है और मैनेजमेंट एंड कंट्रोल बेटा डिफरेंट प्लेस से हो सकता है। ऐसा जरूरी नहीं है कि जिस जगह पर बिजनेस चलाया जा रहा है उसका मैनेजमेंट एंड कंट्रोल भी बेटा वहीं पर हो, ठीक है। तो आगे हम अभी मैं कुछ सिचुएशंस लूँगा तो वहाँ पे हम इन चीज़ों को क्लियर करेंगे। अगर बिजनेस इंडिया में है, सपोज करो बेटा बिजनेस इंडिया में है HUF का, गिरधारी लाल एंड सन्स का, और गिरधारी लाल एंड सन्स का जो करता है, परिवार का जो सबसे बड़ा सदस्य है, जो परिवार, जो फैमिली मैटर्स और बिजनेस मैटर्स दोनों को देखता है, और बिजनेस से संबंधित डिसीजन बेटा वो यूएसए में बैठा बैठा ले रहा है, करता यूएसए में रह रहा है, मान लो करता बेटा यूएसए में है, ठीक है, और यूएसए से ही बेटा सारे डिसीजन लेता है। बिजनेस बेटा इंडिया में है, ठीक है, उस बिजनेस से संबंधित जो भी पॉलिसी मैटर है वो ये करता डिसाइड कर रहा है, और करता कहाँ पर है, यूएसए में। It means उस बिजनेस का जो बेटा मैनेजमेंट एंड कंट्रोल कहाँ से हो रहा है, आउटसाइड इंडिया, ठीक है। बिजनेस का मैनेजमेंट एंड कंट्रोल कहाँ पर माना जाएगा, आउटसाइड इंडिया। अगर यूएसए में करता डिसीजन ले रहा है और प्रीवियस ईयर में कुछ समय के लिए बेटा वो इंडिया भी आया है, प्रीवियस ईयर में कुछ समय के लिए इंडिया भी आया है और इंडिया में भी उसने कुछ डिसीजन लिए हैं, तो ये माना जाएगा कि उसने उसका, उस Hindu undivided Family का प्रबंध और नियंत्रण आंशिक रूप से इंडिया में है और आंशिक रूप से बेटा यूएसए में है, ठीक है। तीन बातें हो सकती हैं, या तो बेटा सारा का सारा मैनेजमेंट एंड कंट्रोल यूएसए से हो, या आंशिक प्रबंध और नियंत्रण यूएसए में हो रहा है और आंशिक प्रबंध और नियंत्रण इंडिया से हो रहा है, या फिर सारा का सारा मैनेजमेंट एंड कंट्रोल इंडिया में ही हो रहा है, ठीक है। ये तीन बातें हो सकती है। चलो आगे बढ़ते हैं। नीचे क्या कहता है बेटा, एग्जाम्पल दिया हुआ है देखो, इफ द कर्ता is residing outside India, अगर कर्ता इंडिया के बाहर रह रहा है, जैसे हमने अभी एग्जाम्पल लिया, throughout the previous year and he has not taken even a single decision, उसने एक भी निर्णय नहीं लिया regarding HUF in India, तो मैनेजमेंट एंड कंट्रोल बेटा कहाँ पर कंसीडर किया जाएगा? Treated as wholly outside India. और HUF बेटा किस कैटेगरी में आ जाएगी फिर? Non resident. अगर सारा का सारा बेटा मैनेजमेंट एंड कंट्रोल इंडिया के बाहर होगा तो उसको नॉन रेजिडेंट हम ट्रीट करेंगे। चलो जी, हाँ जी बेटा आगे बढ़ते हैं। हाँ जी बेटा, अब बेटा बात करेंगे, हमने ये तो डिसाइड कर लिया कि Hindu undivided Family Resident और नॉन रेजिडेंट की कैटेगरी में कब आएगी। अब बेटा हमें देखना है एडिशनल कंडीशंस। एडिशनल कंडीशंस बेटा किस लिए देखनी है? ये चेक करने के लिए कि एक Hindu undivided Family ordinarily Resident है या नॉट ऑर्डिनरली। हाँ जी बेटा, ऑर्डिनरली रेजिडेंट और नॉट ऑर्डिनरली रेजिडेंट, अब हमें ये चेक करना है। तो इसको चेक करने के लिए बेटा हमें एडिशनल कंडीशंस देखनी है। सबसे पहली बात, एडिशनल कंडीशन बेटा जो फुलफिल करनी पड़ेंगी Hindu undivided Family का Residential Status डिसाइड करने के लिए, जो एडिशनल कंडीशन जो फुलफिल करनी होगी वो फैमिली के कर्ता को। एडिशनल कंडीशन के लिए फैमिली के किसी भी मेंबर को आपने नहीं देखना, सिर्फ कर्ता को देखना है। ये जो दो कंडीशन मैं बता रहा हूँ ये किसको फुलफिल करनी है? कर्ता को। और ये दो एडिशनल कंडीशन बेटा कोई नई कंडीशन नहीं है, ये वही की वही कंडीशंस हैं जो आपने इंडिविजुअल में पढ़ी है। पहली कंडीशन बेटा, प्रीवियस ईयर से पहले के सात सालों में कम से कम 730 दिन इंडिया में स्टे। यहाँ पे बस एक वर्ड और लगाना है, कर्ता। ये 730 दिन का स्टे सात सालों में बेटा किसको, किसका होना चाहिए? कर्ता का। ये कंडीशन फुलफिल होनी चाहिए पहली। एंड दोनों कंडीशन का फुलफिल होना बेटा कंपलसरी है। सेकंड कंडीशन क्या है? सेकंड कंडीशन भी वही है, प्रीवियस ईयर से पहले के दस सालों में कम से कम दो साल वो रेजिडेंट की कैटेगरी में रहो बेटा। ये कंडीशन भी बेटा हम पहले कर चुके हैं, same as in case of individual. ठीक है बेटा, बस ध्यान रखने वाली बात क्या है कि ये दोनों कंडीशन सिर्फ किसके लिए चेक करनी है? कर्ता के लिए। ठीक है, अब यहाँ पे एक बेटा इंपॉर्टेंट बात है जो ध्यान रखनी है, एक इंपॉर्टेंट बात है बेटा ध्यान रखनी है, वो सुनो ध्यान से। जैसे मैंने कहा प्रीवियस ईयर से पहले के सात सालों में 730 दिन कम से कम कर्ता ने इंडिया में स्टे किया हो। ठीक है, अब बेटा ध्यान से सुनना मेरी बात, प्रीवियस ईयर से पहले के सात साल हमारे कौन से हैं? हाँ जी बेटा मैं लिख रहा हूँ एक बार। एक तो बेटा सत्रह अठारह, एक सोलह सत्रह अठारह उन्नीस भी बनेगा, हाँ अठारह उन्नीस भी आएगा जी। एक बेटा सोलह सत्रह, पंद्रह सोलह, हाँ जी बेटा एक चौदह पंद्रह हो गया, और एक बेटा तेरह चौदह, एक दो तीन चार छः साल, और एक और लिख लेते हैं बारह तेरह। ये बेटा प्रीवियस ईयर से पहले के सात साल हैं। अब ध्यान से सुनना, प्रीवियस ईयर से पहले के सात सालों में हमने सात सौ तीस दिन टोटल चेक करने हैं, ठीक है। ऐसा भी तो बेटा पॉसिबल है कि इन सात सालों में कर्ता चेंज हो गया हो। पहले कर्ता मान लो फैमिली का कर्ता था मिस्टर एक्स, फैमिली का कर्ता मिस्टर एक्स था, मिस्टर एक्स बेटा एक्सपायर हो गया, मिस्टर एक्स फैमिली का जो सीनियर मोस्ट मेंबर था वो एक्सपायर हो गया, ठीक है बेटा, या वो अनसाउंड माइंड का हो गया, पागल हो गया, तो उसके, उसके बाद फिर जो दूसरा मेंबर है, हाँ जी बेटा, मिस्टर एक्स के बाद मान लो फैमिली का कर्ता कौन बन गया, वाई, ठीक है। मान लो इन सात सालों में बेटा वाई भी एक्सपायर हो गया, तीसरा कर्ता बन गया जेड। यानी कि कहने का मतलब इन सात सालों में बेटा कितने कर्ता चेंज हुए, तीन बार, तीन कर्ता बने हैं। पहले एक्स था, एक्स पागल हो गया, हाँ जी बेटा, वाई बन गया, वाई की भी बेटा डेथ हो गई, वाई की डेथ होने के बाद कौन बन गया, जेड बन गया, ठीक है। अब ध्यान से सुनना जी, इन सात सालों के दौरान जितने भी कर्ता बनेंगे उनके टोटल मिला के सात सौ तीस दिन चेक करने हैं। कहने का मतलब ये सात सौ तीस दिन की कंडीशन जरूरी नहीं है एक कर्ता ने पूरी की हो। ये सात सौ तीस दिन बेटा जितने भी उस पीरियड के दौरान कर्ता बने हैं उनके टोटल डेज देखने हैं आपने, ठीक है। तो कर्ता में change during these seven years और दीज टेन इयर्स। हाँ जी बेटा क्लियर है यहाँ तक? यहाँ तक बेटा क्लियर है? चलो जी, हाँ, एक्स के डेज प्लस वाई के डेज प्लस जेड के डेज, एक स्टूडेंट ने लिखा है बड़े अच्छे तरीके से, वेरी गुड। हाँ जी बेटा आगे बढ़ते हैं। इसको बेटा मैं क्लियर कर रहा हूँ, स्क्रीनशॉट लेना तो ले लीजिएगा। हाँ जी बेटा पढ़ो बेटा, आगे क्या कहता है। To calculate the required period of stay, to calculate the required period of stay for determination of residence of karta, the total period of stay of all the successive karta. देखो ये लिखा हुआ है, जितने भी कर्ता बने, सक्सेसिव का मतलब पहले एक्स था फिर वाई फिर जेड, शुड बी एग्रीगेटेड। उन सभी का टोटल पीरियड एग्रीगेट करना है, उन सभी के टोटल डेज उनका बेटा एग्रीगेट करना है, टोटल करना है। इफ कर्ता चेंजेस ड्यूरिंग दैट पीरियड। ये वही बात लिखी हुई है जो अभी पीछे समझाई है। और The residential status of copartners, कर्ता को छोड़ के बेटा, कर्ता को छोड़कर बाकी जितने भी को पार्टनर हैं उनका Residential Status कोई मायने नहीं रखता। इमेटीरियल का मतलब नॉट इंपॉर्टेंट, उसकी कोई इंपॉर्टेंस नहीं है। इमेटीरियल का मतलब होता है नो इंपॉर्टेंस। हाँ जी बेटा, सिर्फ किसकी, किसका Residential Status इंपॉर्टेंस रखता है? कर्ता का। कर्ता के अलावा परिवार के जो बाकी को पार्टनर्स हैं उनका Residential Status कोई मायने नहीं रखता। ठीक है, चलो जी, हाँ जी बेटा, तो इसके ओवरऑल अगर बेटा हम कंक्लूड करें HUF को बेटा अगर हम कंक्लूड करें तो क्या क्या बातें निकल कर आ रही हैं। सबसे पहले पढ़ते हैं, अगर बेटा मैनेजमेंट एंड कंट्रोल, सबसे पहले मैनेजमेंट एंड कंट्रोल देखो, होली का मतलब पूर्ण रूप से या आंशिक रूप से इंडिया में हो, और कर्ता दोनों एडिशनल कंडीशन फुलफिल कर दे, कर्ता की दोनों कंडीशन भी फुलफिल हो रही है और बेटा मैनेजमेंट एंड कंट्रोल वाली कंडीशन भी फुलफिल हो रही है। मैनेजमेंट एंड कंट्रोल से तो बेटा सिर्फ क्या बनेगा वो रेजिडेंट, बट रेजिडेंट के साथ साथ अगर कर्ता, फैमिली का जो कर्ता है वो दोनों एडिशनल, एडिशनल कंडीशन भी फुलफिल कर देता है तो बेटा किस कैटेगरी में आ जाएगा? Ordinarily resident. अगर रेजिडेंट वाली कंडीशन तो फुलफिल हो रही है, रेजिडेंट वाली तो बेटा फुलफिल हो गई, होली और पार्शली का मतलब रेजिडेंट तो बन गया वो, बट एडिशनल कंडीशन बेटा सिर्फ एक पूरी हो रही है, और मैंने बताया था एडिशनल कंडीशन दोनों पूरी होनी कंपलसरी है, एक का कोई फायदा नहीं है। ठीक है, तो एक कंडीशन पूरी हो या नन, कोई भी पूरी ना हो, बात एक ही है, तो किस कैटेगरी में आ जाएगा? Not ordinarily. और लास्ट है बेटा, अगर Hindu undivided Family का जो बिजनेस है उसका मैनेजमेंट एंड कंट्रोल कहाँ से हो रहा है? आउटसाइड इंडिया। ठीक है, तो सीधा उसमें एडिशनल कंडीशन तो देखनी नहीं होती, एडिशनल कंडीशन बेटा यहाँ पे कोई रेलिवेंट नहीं है क्योंकि उसका मैनेजमेंट एंड कंट्रोल सारा का सारा इंडिया के बाहर है, तो किस कैटेगरी में आ जाएगी वो? Non resident. हाँ जी बेटा, यहाँ तक किसी का कोई क्वेश्चन हो, किसी की कोई क्वेरी हो तो चैट बॉक्स में लिख सकता है। हाँ जी बेटा, यहाँ तक बेटा किसी को कोई बात पूछनी हो तो please write in the chat box. Very good, Sakina कह रही है क्लियर है, अभिनंदन कह रहा है नो सर कोई प्रॉब्लम नहीं है, पूजा का भी, मोना वेरी गुड, वर्षा, पूजा, विकास, सभी के रिप्लाई मैं देख पा रहा हूँ, दीपा, सरिता, ज्योति। चलो जी ठीक है बेटा, आगे बढ़ते हैं। हाँ जी बेटा आगे बढ़ते हैं। एक बेटा क्वेश्चन करते हैं, HUF का एक सम करेंगे।
हाँ जी बेटा पढ़ो बेटा, इस सम को पढ़ो। हाँ जी बेटा, क्या कहता है इस सम में? हाँ जी बेटा देखिए, एक बेटा Hindu undivided Family है, carries on the business of export of dry fruits. उसका बेटा ड्राई फ्रूट का बिजनेस है। हाँ जी बेटा, एक Hindu undivided Family का ड्राई फ्रूट का बिजनेस है एक्सपोर्ट का। और ड्राई फ्रूट बेटा कहाँ से एक्सपोर्ट हो रहा है? अफगानिस्तान से। And for this purpose it has a permanent office there. Afghanistan में ही बेटा एक ऑफिस बनाया हुआ है, which is controlled by the younger brother of karta. हाँ जी बेटा, बिजनेस का कंट्रोल अफगानिस्तान में कौन कर रहा है? कर्ता का बेटा जो छोटा भाई है, यंगर ब्रदर, ठीक है, हु रिजाइड्स देयर परमानेंटली, और वो वहीं परमानेंटली अफगानिस्तान में ही रहता है। द कर्ता रिजाइड्स इन इंडिया, कर्ता बेटा इंडिया में रह रहा है। The policy decisions are taken by karta in the emergency situation. हाँ जी बेटा, वैसे तो पॉलिसी डिसीजन बेटा कर्ता लेता है, but, but in the emergency situation his younger brother can also take the decision himself. Decision बेटा वैसे तो कर्ता लेता है, बट इमरजेंसी सिचुएशन में यंगर ब्रदर को भी ये राइट है कि वो भी डिसीजन ले सकता है। Day to day affairs, day to day affairs are controlled by the younger brother. Business के बेटा जो डेली के जो रूटीन मैटर्स हैं, रूटीन के जो बिजनेस अफेयर्स हैं, वो यंगर ब्रदर ही देखता है। What will be the residential status? हाँ जी बेटा, हमें Residential Status बेटा बताना है HUF का। तो सबसे पहले बेटा ये देखो, हाँ जी बेटा, सबसे पहले, हाँ जी बेटा, सबसे पहली बात देखो प्लेस ऑफ बिजनेस कहाँ पर है। प्लेस वैसे कोई मायने नहीं रखता, प्लेस कहीं भी हो सकता है बेटा। प्लेस वैसे इस क्वेश्चन में प्लेस कहाँ पर है? अफगानिस्तान। अ, हाँ जी बेटा, प्लेस ऑफ बिजनेस तो है अफगानिस्तान। प्लेस बेटा चाहे कहीं भी हो, प्लेस चाहे इंडिया में हो चाहे अफगानिस्तान में, वो मायने नहीं रखता। Residential Status में ये बात मायने नहीं रखती कि प्लेस ऑफ बिजनेस कहाँ है। आपने जो चेक करना है वो चेक करना है प्लेस के साथ साथ बेटा बिजनेस का प्लेस तो अफगानिस्तान हो गया। अब हमें क्या चेक करना है? मैनेजमेंट एंड कंट्रोल। हमें चेक करना है मैनेजमेंट एंड कंट्रोल। अब मैनेजमेंट एंड कंट्रोल में भी दो चीज़ें आती हैं। हाँ जी बेटा, एक तो होता है day to day affairs, Day to day affairs of business, business के जो रूटीन के मामले हैं, ये बेटा कौन देख रहा है? यंगर ब्रदर, ठीक है। ये बेटा हमने चेक नहीं करना, ये कौन देख रहा है कौन नहीं देख रहा इसको हमने चेक नहीं करना, ठीक है जी। हमने देखना है मैनेजमेंट एंड कंट्रोल के लिए बेटा हमने क्या देखना होता है? Policy and decision matters. हाँ, ये मैनेजमेंट एंड कंट्रोल में शामिल करना हमने। पॉलिसी एंड डिसीजन मैटर्स कौन देख रहा है बेटा? देखो स्पष्ट, स्पष्ट लिखा हुआ है, कर्ता देख रहा है। पॉलिसी एंड डिसीजन मैटर का, और कर्ता कहाँ पर रहता है? India, permanently in India. हाँ जी बेटा, पॉलिसी मैटर बेटा कर्ता देख रहा है और कर्ता इंडिया में है। जब कर्ता इंडिया में है और पॉलिसी मैटर सारे के सारे कर्ता डिसाइड कर रहा है, तो बताओ मैनेजमेंट एंड कंट्रोल कहाँ पर हुआ? मैनेजमेंट एंड कंट्रोल इंडिया में हुआ। हाँ जी बेटा, मैनेजमेंट एंड कंट्रोल इंडिया में है जी। तो सबसे पहली बात, ये जो Hindu undivided Family है ये कौन सी कैटेगरी में आ गई? Hindu undivided Family बेटा कौन सी कैटेगरी में आ गई? Resident. Very good. Management, अच्छा ये बताओ, आ, ये भी लिखा हुआ है कि पॉलिसी डिसीजन कई बार अगर कर्ता, कर्ता के अलावा इमरजेंसी सिचुएशन में कौन ले सकता है? उसका यंगर ब्रदर। इसका मतलब, और यंगर ब्रदर बेटा कहाँ रहता है? अफगानिस्तान में। इसका मतलब ये हो गया कि कुछ डिसीजन, कुछ डिसीजन तो कर्ता डिसाइड करता है और कुछ मामलों में डिसीजन लेने का अधिकार यंगर ब्रदर को भी है। तो यहाँ पे मुझे ये बताओ कि जो मैनेजमेंट एंड कंट्रोल है वो फुली इनसाइड इंडिया या पार्शली इनसाइड इंडिया है? हाँ जी, पार्शली, वेरी गुड। हाँ जी बेटा, आंशिक रूप से, चलो ठीक है बेटा। तो ये Resident की कैटेगरी में तो आ गया। हाँ जी बेटा, Resident की कैटेगरी में तो आ गया है। अब हमें क्या चेक करना है? हाँ जी बेटा, दूसरी बात हमें क्या चेक करनी है? अब हमें ये डिसाइड करना है कि ये ऑर्डिनरली Resident है या नॉट ऑर्डिनरली। हाँ जी बेटा, वो कैसे चेक होगा? ऑर्डिनरली या नॉट ऑर्डिनरली के लिए बेटा हमें एडिशनल कंडीशन देखनी है। एडिशनल कंडीशन किसको फुलफिल करनी होती है पहले तो ये बताओ मुझे। एडिशनल कंडीशन बेटा कोई भी को पार्टनर फिल कर सकता, फुलफिल कर सकता है या कर्ता को फुलफिल करनी होती है? कर्ता को। Very good. अच्छा, अब कर्ता देखो, कर्ता बेटा कहाँ पर है? कर्ता परमानेंटली इन इंडिया। कर्ता के आगे लिखा हुआ है ऊपर देखो, परमानेंटली इन इंडिया। अगर कर्ता बेटा परमानेंटली इंडिया में रहता है तो बताओ पिछले सात सालों में वो 730 दिन वाली कंडीशन फुलफिल कर देगा या नहीं कर देगा? 730 दिन वाली कंडीशन भी कर देगा। और दूसरी कंडीशन बेटा two year as resident, two year as resident out of ten, ये भी फुलफिल हो जाएगी।
हाँ जी बेटा, इसका मतलब ये हुआ कि वो Hindu undivided Family दोनों एडिश Hindu undivided Family का जो करता है वो दोनों एडिशनल कंडीशन भी फुलफिल कर रहा है। तो बताओ वो किस कैटेगरी में आया? हाँ जी बेटा, वेरी गुड वेरी गुड, सभी बच्चों का रिप्लाई आ रहा है। वो Hindu undivided Family किस कैटेगरी में आ जाएगी? हाँ जी बेटा, Resident and Ordinarily. ये बेटा हमारा फाइनल आंसर होगा, ये बेटा हमारा फाइनल आंसर है ROR।